अपने आप संचालित होने वाले इंडोर झींगा फार्म के लिए इस परीक्षण ठिकाने पर सब कुछ सामान्य है। प्रोजेक्ट शुरू होने के दो साल बाद जॉन डीनर की अगुवाई में टीम बाजार में उतर रही है।
इस साल की दूसरी छमाही में हमारे पास वर्टिकल सिस्टम में ये 60 टैंक होंगे।
In the second half of this year, we will have 60 of these tanks. And then there's a, a robotic gantry that goes up and down the middle of that racking system.
रैकिंग सिस्टम के बीच में एक रोबोट आएगा, टैंक को कोई नहीं छुएगा, वो अपने आप काम करता रहेगा।
No, no people are touching the tank. It's running autonomously the whole time.
ये फार्म एक बंदरगाह के गोदाम में है। इन टैंकों के भीतर झींगे लगभग आदर्श स्थितियों में पलते हैं और पारंपरिक खुले फार्मों के झींगों के मुकाबले आधे समय में बाजार पहुँचा दिए जाते हैं। एआई नियंत्रित कंप्यूटर सिस्टम लगातार उनकी हालत पर नजर रखता है।
Go to biology. Uh, biology.
पानी के अंदर लगे कैमरे झींगे के विकास पर नजर रखते हैं।
Uh, yeah, I'm not
टीम के पास इतना डेटा जमा हो जाता है कि एआई सिस्टम ही उसे समझ सकता है।
This is a system that the more it runs, the better it gets.
ये सिस्टम जितना ज़्यादा चलता है उतना बेहतर होता जाता है, टेस्ला कार की तरह।
A bit like the Tesla car.
झींगे की कीमतों में पहले से ही प्रतियोगिता है, लेकिन इस सिस्टम का सबसे बड़ा फायदा अभी मिलना बाकी है। इसे दुनिया में कहीं भी लगाया जा सकता है। महँगी सप्लाई चेन्स की लागत खत्म हो जाती है। ये खेप शहर के पास के रेस्तरां में भेजी जा रही है। ग्राहक पानी से कुछ ही घंटों पहले निकले झींगों का मजा ले सकते हैं, हरी मिर्च, थोड़ा सा हॉर्स रेडिश और नींबू के साथ।
So we always tell them where the prawns come from and that it's like, like locally farmed in Singapore, which is different.
हम ग्राहकों को हमेशा बताते हैं कि प्रॉन्स कहाँ से आए हैं। सिंगापुर में ही स्थानीय स्तर पर उनकी खेती की जा रही है।
Like you can't, most things farmed in Singapore, you don't want to eat.
सिंगापुर में फार्मों की अधिकांश चीज़ें आप नहीं खाना चाहते क्योंकि यहाँ का पानी उतना अच्छा नहीं है।
Yeah, I mean, the waters here aren't the greatest, right?
व्यस्त सिंगापुर हार्बर के पीछे झींगा फार्म पर लौटते हैं। John Diener seaweed filtration system पर एक पैनी निगाह डालते हैं। यहाँ मौजूद अलग-अलग शैवाल प्रजातियों की बदौलत फार्म का शून्य डिस्चार्ज वाला रिसर्कुलेटिंग सिस्टम काम कर पाता है। ये फार्म दो साल से वही पानी इस्तेमाल कर रहा है, इसलिए उसका रंग बहुत खास है। सीवीड और झींगे लगातार जांचे जाते हैं ताकि उनमें बीमारियाँ न लगें, लेकिन अभी तक फार्म में कोई समस्या नहीं आई। पारंपरिक झींगा फार्मों के लिहाज से ये एक गंभीर अंतर है, जहाँ अक्सर एंटीबायोटिक्स इस्तेमाल होते हैं। जॉन डीनर ने 10 साल झींगा उद्योग में काम किया और एक दिन उन्हें लगा कि खेती का नया तरीका चाहिए जिसमें लागत कम आए और पर्यावरणीय प्रभाव भी कम हो।
Sometimes we see the shrimp, they kind of like to just float up with the bubbles and then go around and then float up again and go around and float up again.
कभी आप झींगों को देखें तो वो बुलबुले छोड़ते हुए उछाल भरते हैं, फिर तैरने लगते हैं और फिर पानी में उछाल भरते हैं। लगता है मज़े कर रहे हैं।
It's almost like they're kind of having fun.
टीम अपना एआई farming सिस्टम चिकन या मवेशियों पर लागू करने के बारे में सोच रही है, लेकिन पहले थाईलैंड से छोटे झींगे खरीदने के बजाय वो अपने खुद के झींगे तैयार करना चाहती है। दोनों संस्थापकों के मुताबिक एक्वाकल्चर कृषि प्रणालियों की इस नई पीढ़ी की बस एक शुरुआत है। इसमें किसान कंप्यूटर है।